गुड मॉर्निंग फिफ्थ क्लास आज सेकंड फेब है सेकंड फरवरी और आज हमारा सब्जेक्ट है हिंदी व्याकरण। हिंदी व्याकरण में आज हम पत्र लिखना देखेंगे कि पत्र कैसे लिखा जाता है अवकाश लेने के लिए। अवकाश का मतलब होता है छुट्टी। आवश्यक कार्य हेतु अवकाश लेने के लिए प्रार्थना पत्र। आवश्यक मतलब ज़रूरी, कार्य मतलब काम, ज़रूरी काम के लिए छुट्टी लेने के लिए प्रार्थना पत्र। आपको कोई अगर ज़रूरी काम है और आपको छुट्टी लेनी है स्कूल में तो आपको पत्र लिखते हैं, एप्लीकेशन लिखते हैं ना आप, मैडम को भेजते हैं, वही लिखना कैसे लिखी जाती है वो चीज़ बताई जा रही है इसमें। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, किसी की भी हमने इतनी कॉपीज चेक करी है, बहुत गलतियाँ लिख रहे कर रहे हैं आप लोग, देख के लिख रहे हैं तब भी गलत लिख रहे हैं, ऐसा मत करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पेज के लेफ्ट हैंड साइड पे, यानी कि लेफ्ट साइड में इधर आपको लिखना है सेवा में। सेवा में कॉमा लगाना है, फिर आपको ये कॉमा लगाया देखिए स्क्रीन पे, सेवा में लिखने के बाद कॉमा लगाएंगे, फिर उससे नीचे वाली लाइन में थोड़ा सा आगे सेवा में से स्टार्ट करेंगे, श्रीमती प्रधानाध्यापिका महोदया। महोदया इसलिए लिखा है क्योंकि आपकी स्कूल की जो प्रिंसिपल है वो लिखे हैं वो, तो इस वजह से प्रधानाध्यापिका लिखा हुआ है। श्रीमती प्रधानाध्यापिका महोदया, new Mother Teresa Montessori school Lalpur, bracket में उधम सिंह नगर। प्रधानाचार्य के लिए लिखा, उनका स्कूल का नाम लिख दिया। फिर दोबारा से लेफ्ट साइड पे आ जाएंगे, महोदया, और अगर कोई जेंट्स अगर होता है प्रिंसिपल तो क्या लिखेंगे, महोदय। लेडी हैं कोई तो लिखेंगी महोदया। महोदया लगा के कॉमा लगाएंगे। उसके बाद अगली वाली लाइन में थोड़ा सा आगे जाएंगे आप और लिखेंगे, सविनय निवेदन है कि मुझे बहुत ही आवश्यक कार्य से माताजी के साथ दिल्ली जाना है, अतः मैं दिनांक 28/1/2021 से 29/1/2021 तक स्कूल में उपस्थित होने में असमर्थ हूँ। मतलब आपसे निवेदन है, आपसे रिक्वेस्ट है कि मुझे बहुत ज़रूरी काम से, आवश्यक का मतलब मैंने बताया ज़रूरी होता है, ज़रूरी काम से मुझे मम्मी के साथ अपनी दिल्ली जाना है, अतः और मैं दिनांक 28/1/21 से 29/1/21, यानी कि आज रहेगा आप स्कूल नहीं आएंगे तो 28/1/21 से 29/1/21 डेट डालेंगे तक स्कूल में उपस्थित होने में असमर्थ हो। असमर्थ मतलब पॉसिबल नहीं है कि आप स्कूल आ पाएँ, उपस्थित, आप उपस्थित नहीं हो पाएंगे स्कूल में। कृपया मुझे 2 दिन का अवकाश प्रदान करें, आपकी अति कृपा होगी।
तो 28 से 29 यानी कि दो दिन हो गए, दिन हो गए, 28 तारीख और 29 तारीख दोनों दोनों दिन आपकी छुट्टी का ये पत्र है, एप्लीकेशन है। तो नीचे लिखा है कृपया मुझे दो दिन का अवकाश प्रदान करें, मतलब आपसे रिक्वेस्ट है कि मुझे दो दिन की छुट्टी दे दें, आपकी अति कृपा होगी। ठीक है, फिर नीचे एक दो लाइन छोड़ के आप राइट साइड में, ये राइट साइड होती है आपकी, तो आप लिखेंगे आपकी आज्ञाकारी शिष्या या फिर शिष्य। शिष्या लिखेंगी लड़कियां, शिष्य लिखेंगे लड़के। ठीक है, नाम लिखेंगे अपना, फिर यहाँ पे यहाँ पे अपनी क्लास लिखेंगे और अपना रोल नंबर जो भी आपका होता है वो आप यहाँ लिख देंगे। तो ये हो गया अवकाश लेने के लिए प्रार्थना पत्र। ठीक है, आपको ये फॉर्मेट याद कर लेना है, कौन सी चीज़ कहाँ लिखनी है, सेवा में यहाँ लिखना है, थोड़ा सा गैप दे के यहाँ लिखना है, लास्ट में एंडिंग आपको राइट साइड से करनी है। इन सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा, साफ राइटिंग में अपनी कॉपी में नोट करिएगा। तो आज का आपका काम यही है। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.